Hello everyone, welcome to studytime with new informative video. Uttar Pradesh police से जो एएसआई क्लर्क यानी कि स्टेनो गोपनीय विभाग, इसमें जो भर्ती निकली है उसमें आपका जो ग्रेजुएशन वगैरह है वो मांगा है, उसके साथ आपके पास जो ओ लेवल की डिग्री है वो मांगी गई है। तो ओ लेवल की समकक्ष क्या-क्या है क्या नहीं है, वो सारी चीज़ें उन्होंने यहाँ पर बहुत ही आसानी के साथ क्लियर कर दी हैं और एक-एक चीज़ बता दी है कि कौन सी डिग्री या डिप्लोमा ओ लेवल के समकक्ष है या नहीं है। यहाँ पर उन्होंने केवल ऐसा नहीं किया है यूपीपीएससी की तरह कि बोल दिया हो कि ओ लेवल के समकक्ष हम कोई भी डिग्री या डिप्लोमा लेंगे और पता चला आपका जब सिलेक्शन होता है तो फिर बोलेंगे कि हाँ नहीं हम इसे नहीं लेंगे, हम उसे नहीं लेंगे, और ये अपने अपने नखरे दिखाएं। तो यहाँ पर ऐसा नहीं है, सारी चीज़ें बहुत ही साफ साफ दिखा दी हैं, बता दी हैं और नोटिफिकेशन में ही दे दिया है कि हम इस डिग्री को, इस डिप्लोमा को समकक्ष मानेंगे या नहीं मानेंगे, सारी चीज़ें बता दी हैं। तो वही यहाँ पर जो कंप्लीट लिस्ट है वो आपको दिखाने वाले हैं। तो देखिए, समकक्ष निर्धारण के विषय में जो चीज़ें दी गई हैं वो बताया है यहाँ पर। पहली चीज़ है जो पहले नंबर पे है कि बीएससी में कंप्यूटर साइंस एक विषय के रूप में तीनों वर्ष रहा है, परंतु डिग्री बीएससी की मिली है, तो क्या यह ओ लेवल की समकक्ष अथवा ऊपर है? तो इन्होंने बताया कि BSc computer science O level से ऊपर है, मतलब इसको समकक्ष माना जाएगा। तो यहाँ सारी चीज़ें बताई, मतलब आपके पास तीनों साल में कंप्यूटर होना चाहिए एक सब्जेक्ट के रूप में, ऐसा नहीं है दो साल है एक साल है, तीनों साल होना चाहिए तभी। बीएससी है, बीकॉम है, बीए है, जो भी हो, तीनों साल में कंप्यूटर होना चाहिए और सभी के लिए, ठीक है। दूसरा देखिए, दूसरे पॉइंट में है कि बीएससी में कंप्यूटर साइंस एक विषय के रूप में अंतिम वर्ष में रहा है तथा डिग्री बीएससी की मिली, तो क्या ओ लेवल के समकक्ष या ऊपर है? तो इन्होंने बताया कि बीएससी में कंप्यूटर साइंस एक विषय एक वर्ष तक है, ओ लेवल भी एक वर्ष का कोर्स है, अतः ये दोनों कोर्स एक दूसरे के समकक्ष हैं। तो अगर आपका अंतिम साल भी था तो भी माना जाएगा, पहला का नहीं है, अंतिम का बताया है। अगले में देखिए, बीएससी में कंप्यूटर एप्लीकेशन एक विषय के रूप में तीनों वर्ष रहा है, परंतु डिग्री बीएससी की मिली है, तो क्या ओ लेवल के उसमें है? तो यहाँ बताया कि BSc computer application O level से ऊपर है, ठीक है। पहले पॉइंट में भी यही चीज़ शायद बताई थी कि बीएससी में कंप्यूटर साइंस एक विषय के रूप में तीनों वर्ष रहा है, परंतु डिग्री बीएससी की मिली है। और तीसरे पॉइंट में भी यही चीज़ लिखी कि बीएससी में कंप्यूटर एप्लीकेशन एक विषय के रूप में रहा है, वहाँ पर कंप्यूटर साइंस था, यहाँ एप्लीकेशन है, ठीक है, बस इतना सा अंतर है। सब्जेक्ट में आपके जो अंतर है वो लिखा होगा कि कंप्यूटर एप्लीकेशन लिखा है और उसमें कंप्यूटर साइंस वगैरह लिखा है, तो दोनों एक ही चीज़ है और यहाँ पर भी समकक्ष माना है, ठीक है। अगला है चौथा नंबर, बीएससी में कंप्यूटर एप्लीकेशन एक विषय के रूप में अंतिम वर्ष में रहा है, परंतु डिग्री बीएससी की मिली है, तो क्या ओ लेवल के समकक्ष अथवा ऊपर है? तो बीएससी में कंप्यूटर जो यहाँ बताया है कि एप्लीकेशन एक वर्ष तक का है, ओ लेवल भी एक वर्ष का है, अतः ये दोनों एक दूसरे के समकक्ष हैं। वही एप्लीकेशन और साइंस वाला सिस्टम है, पहले दूसरे तीसरे चौथे में, और सभी को माना है, या तो तीनों वर्ष में हो या तो अंतिम वर्ष में हो, ठीक है, समझ गए होंगे, ठीक है। तो अब कोई कंफ्यूजन आपको नहीं होना चाहिए। अगला है कि बीबीए ओ लेवल के समकक्ष है? तो bachelor of business administration O level के समकक्ष नहीं है। आपने बीबीए किया है तो नहीं माना जाएगा ओ लेवल के समकक्ष, ठीक है। अगला है बीएससी आईटी ओ लेवल के समकक्ष है, तो बीएससी आईटी ओ लेवल से ऊपर है, बता दिया है, ओ, अब ऊपर है तो फॉर्म निश्चित तौर पर डाल सकते हैं आप। अगला है, क्या नाइलेट से सीसीए ओ लेवल के समकक्ष है? नाइलेट से ही आपने सीसीए किया है तो certificate course in computer application CCA will be of six months duration, अतः यह ओ लेवल कोर्स के समकक्ष नहीं है। तो अगर आपने सीसीए किया है नाइलेट नाइलेट से तो ये समकक्ष नहीं है, क्योंकि सीसीए जो है वो छः महीने का होता है और ओ लेवल तो आपका पता है एक साल का डिप्लोमा है, तो ये समकक्ष नहीं होगा। सारी चीज़ें यहाँ बहुत ही बेहतरीन तरीके से साफ साफ बताई गई हैं और आपको ध्यान से समझ भी लेना चाहिए, और अगर कहीं कोई कन्फ्यूज़न लगे तो कमेंट सेक्शन के माध्यम से ज़रूर पूछ लें। आगे देखिए, क्या आईटीआई से बावन सप्ताह का कोपा कोर्स ओ लेवल के समकक्ष है? जैसा कि आपको पता है एससीवीटी और एनसीवीटी से कोपा आपका होता है तो बावन सप्ताह का होता है। तो आईटीआई से जो आपने कोपा किया है, computer operator and programming assistant का कोर्स एक वर्ष का है, होने के कारण ओ लेवल के समकक्ष है, ठीक है। अगर आपने कोपा किया है आईटीआई से तो समकक्ष माना जाएगा। आगे देखिए, क्या MSc cyber and security from triple IT O level के समकक्ष है? तो MSc cyber and law security from IIIT O level के काफ़ी उच्च डिग्री होने के कारण मान्य है, ठीक है। अगर आपकी ये डिग्री है तो आप ओ लेवल के समकक्ष माने जाएंगे। अगला है, क्या O level equivalent course from UP electronics O level के समकक्ष है? अगर ओ लेवल जो आपने किया है वो यूपी इलेक्ट्रॉनिक्स से किया है तो क्या माना जाएगा? तो यदि यह कोर्स एक वर्ष तक की अवधि का है तो माना जाएगा, अगर छः वर्ष या छः माह या ऐसा कुछ होगा तो नहीं माना जाएगा। अब आप देख लीजिएगा कि आपके सर्टिफिकेट में एक साल लिखा है कि नहीं लिखा है। अगर एक वर्ष लिखा है तो माना जाएगा, नहीं लिखा है तो नहीं माना जाएगा, ठीक है। छः महीने या जितना भी लिखा है, एक साल से ऊपर है तो भी माना जाएगा, ठीक है। आगे देखिए, क्या किसी प्राइवेट संस्था से कंप्यूटर एप्लीकेशन किया हुआ ओ लेवल के समकक्ष है? आप जानते हैं कि बहुत सी प्राइवेट संस्थाएं जो रजिस्टर्ड रहती हैं सरकारी उससे, तो क्या उनमें अगर हमने कोई ऐसा डिप्लोमा वगैरह किया है, उन्होंने सर्टिफिकेट दे दिया कि हाँ हमारे यहाँ से इन्होंने एक साल कंप्यूटर सीखा है और ये सारी चीज़ें, तो आगे दिया है कि यह प्रमाण पत्र केंद्र राज्य सरकार द्वारा स्थापित मान्यता प्राप्त किसी board, university, UGC, AICTE, IGNOU, NIELIT और द्वारा निर्गत है तथा किए गए कोर्स की अवधि एक वर्ष या उसके अधिक है तो ओ लेवल के समकक्ष माना जाएगा। मतलब कि आपके जो बोर्ड हैं ये सारे होने चाहिए। अगर ये इन बोर्ड से है आपका प्राइवेट तो मान लिया जाएगा, वरना ऐसे ही कोई भी संस्था खोल लिया, सपोज that मैंने ही कोई संस्था खोल ली और आपको दे दिया एक, एक वर्ष का डिप्लोमा कि चलिए हमारे यहाँ सीखा है, तो वो नहीं माना जाएगा। इसमें रजिस्टर्ड होना चाहिए तो माना जाएगा। इग्नू वगैरह से आपने किया है एक साल का, नाइलेट से, एआईसीटी से, ठीक है, ध्यान समझ गए होंगे, ध्यान से समझ लीजिएगा। अगला है बारह नंबर में, क्या किसी प्राइवेट संस्था से D O A P, D O M A, A D C, A D C A, A D C H, A D C P, D C A, D C F A, D S C और ये ढेर सारी डिग्री यहाँ पर दी हुई हैं, इनको आप पढ़ लीजिएगा। बोला है कि क्या इन्हें माना जाएगा, तो इसमें दिया है यदि यह प्रमाण पत्र केंद्र राज्य सरकार द्वारा स्थापित माना मान्यता प्राप्त किसी बोर्ड, यूनिवर्सिटी, यूजीसी, वही ऊपर वाला सिस्टम है, उससे है तो मान लिया जाएगा, ठीक है। या एक वर्ष या उससे अधिक है तो ओ लेवल के समकक्ष माना जाएगा। आपके पास ये डिग्री या डिप्लोमा है और इन सभी से है, इनमें से किसी से भी तो माना जाएगा, इनमें से किसी में से नहीं है तो नहीं माना जाएगा। सीधी सी बात है, कोई कंफ्यूजन हो तो आप कमेंट सेक्शन के माध्यम से पूछ लीजिएगा। आगे देखिए, क्या किसी प्राइवेट संस्था से ओ लेवल किया हुआ मान्य है? तो यदि यह प्रमाण पत्र केंद्र राज्य सरकार द्वारा इनमें से रजिस्टर्ड होगी वो प्राइवेट संस्था तो मान्य होगा, वरना नहीं मान्य होगा। समझ गए होंगे आप। अगला देखिए, क्या किसी प्राइवेट संस्था से पीजीडीसीए किया हुआ मान्य है? सेम क्वेश्चन ओ लेवल जैसा ही है, तो अगर इनमें से रजिस्टर्ड है तो मान्य होगा, रजिस्टर्ड नहीं है तो मान्य नहीं होगा। यहाँ साफ साफ बताया गया है कि एक वर्ष या उससे अधिक है तो पीजीडीसीए के समकक्ष माना जा सकता है, और लेकिन इनमें से होना चाहिए आपका डिग्री या डिप्लोमा। अगला है, क्या किसी प्राइवेट संस्था से एक वर्ष या उससे अधिक अवधि का परंतु तीन वर्ष से कम की अवधि का डिप्लोमा ओ लेवल के समकक्ष मान्य है? तो यह प्रमाण पत्र केंद्र राज्य सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त ये जो डिग्री ये हैं UGC, AC, AICTE, IGNOU, NIELIT, इनमें से अगर यूनिवर्सिटी वगैरह में से है तो माना जाएगा, वरना नहीं माना जाएगा। समझ गए होंगे कि अब इनके में से एक वर्ष या उससे अधिक है तो ओ लेवल के समकक्ष माना जाएगा, वरना नहीं माना जाएगा। अगला है, क्या किसी प्राइवेट संस्थान से तीन वर्ष का diploma diploma in computer engineering के समकक्ष मान्य है? तो यदि प्रमाण पत्र केंद्र ये सारी चीज़ें हैं, इनमें से है अगर आपका है ना, तो diploma degree in computer engineering, information technology engineering में है तभी मान्य होगा, अगर इनमें से भी नहीं है तो भी मान्य नहीं होगा। समझ गए होंगे आप। अगला है, क्या राष्ट्रीय कंप्यूटर साक्षरता मिशन से किया हुआ डिप्लोमा ओ लेवल के समकक्ष है? अगर ये जो चल रहा था डिप्लोमा ये सर्टिफिकेट के लिए और इसमें से आपने किया हुआ है एक साल का, तो क्या ये ओ लेवल के मान्य है? तो यहाँ पर साफ साफ बताया गया है कि जो D O E A C C द्वारा या नाइलेट, इग्नू, इनमें से निर्गत किसी किए गए कोर्स की अवधि एक वर्ष या उससे अधिक है तो यह ओ लेवल, ओ लेवल के समकक्ष माना जाएगा। ओ लेवल के समकक्ष माना जाएगा अगर यदि एक साल से अधिक का है, ठीक है, एक साल या एक साल से अधिक है। अगला है, क्या U G D C A U P electronics चार सौ अस्सी hours U P D E S C O से एक वर्ष का किया हुआ डिप्लोमा ओ लेवल के समकक्ष है? तो यहाँ बोल रहा है कि U P D E S C O से एक वर्ष का किया हुआ डिप्लोमा ओ लेवल के समकक्ष मान्य है। उत्तर प्रदेश राज्य का उपक्रम होने तथा कोर्स की अवधि एक वर्ष या अधिक होने पर ही मान्य है। मतलब अगर ये आपने डिप्लोमा वगैरह किए हैं और एक साल इनकी अवधि रही होगी तो मान्य हो जाएगा, अगर उसमें तीन महीना छः महीना लिखा होगा तो मान्य नहीं होगा, एक साल का होना चाहिए, ठीक है। और ये भी नहीं होना चाहिए आपका कि छः छः महीने के आप दो करके बैठ गए तो बोल दें अब तो एक साल हो गया, तो ऐसा भी नहीं चलेगा, ठीक है। चलिए आगे देखिए, क्या बिना किसा सॉरी क्या किसी बिना पीसीएम के एमसीए किया हुआ व्यक्ति पात्र होगा?
तो बोल रहा है कि एमसीए बीटेक के समकक्ष है, अतः यह तीन वर्ष के डिप्लोमा से ऊपर की डिग्री है, अतः बिना पीसीएम के एमसीए किया हुआ व्यक्ति भी पात्र होगा। मतलब फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ वगैरह नहीं है तब भी पात्र है, तो ये भी बहुत अच्छी बात है। ठीक है, अगर आपके पास ये है एमसीए की डिग्री तो भी आप पात्र हैं। अगला है, क्या किसी बिना पीसीएम के बीसीए किया हुआ व्यक्ति पात्र होगा? अगर बीसीए है आपने तो क्या पात्र हो जाएंगे? तो दिया हुआ कि बीसीए तीन वर्ष के डिप्लोमा से ऊपर की डिग्री है, तब बिना पीसीएम के बीसीए किया हुआ व्यक्ति भी पात्र होगा। ठीक है, अगला देखिए, क्या किसी बिना पीसीएम के पीजीडीसीए किया हुआ व्यक्ति पात्र होगा? तो पीजीडीसीए तीन वर्ष के डिप्लोमा से नीचे डिप्लोमा से नीचे की डिग्री है, अतः बिना पीसीएम के पीजीडीसीए किया हुआ व्यक्ति पात्र नहीं होगा। समझ गए? अब ये वो नॉर्मल पीजीडीसीए नहीं है आपका, यहाँ पे बोल रहा है कि पीजीडीसीए तीन वर्ष के डिप्लोमा के नीचे की डिग्री है, अतः बिना पीसीएम के पीजीडीसीए किया हुआ व्यक्ति पात्र नहीं होगा। अगला है, क्या किसी बिना पीसीएम के ए लेवल किया हुआ व्यक्ति पात्र होगा? तो ए लेवल तीन वर्ष की डिप्लोमा की डिग्री है, अतः बिना पीसीएम के ए लेवल किया हुआ व्यक्ति भी पात्र होगा। ठीक है, यहाँ पात्र नहीं होगा पीजीडीसीए वाला, लेकिन यहाँ पे ये पात्र होगा। अगला है, क्या माध्यमिक संस्कृत शिक्षा परिषद लखनऊ की पूर्व माध्यमा और उत्तर मध्यमा तथा इग्नू की बीसीए और एमसीए डिग्री किया हुआ व्यक्ति पात्र होगा? तो इग्नू की बीसीए एमसीए डिग्री तीन वर्ष के डिप्लोमा से ऊपर है, अतः बिना पीसीएम के बीसीए और एमसीए डिग्री के व्यक्ति जो है वो भी पात्र होगा। ठीक है, अगला है, इंटरमीडिएट में भौतिक विषय में यदि यह डिप्लोमा किसी मान्यता प्राप्त संस्थान से है नहीं है, लेकिन गणित, अगला है इसी का है, इंटरमीडिएट में भौतिक विषय विज्ञान नहीं है लेकिन गणित विषय साथ ही डिप्लोमा इन कंप्यूटर इंजीनियरिंग है, तो क्या मान्य होगा? तो इसमें बताया है कि यदि यह डिप्लोमा किसी मान्यता प्राप्त संस्थान से अथवा गवर्नमेंट रजिस्टर्ड इंस्टीट्यूशन से है तथा कोर्स की अवधि तीन वर्ष या उससे अधिक है, यदि प्रमाण पत्र केंद्र राज्य सरकार द्वारा स्थापित मान्यता प्राप्त इनमें से किसी में से भी है तो ये है मान्य हो जाएगा। ठीक है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर आपको दी गई हैं। तो ये यहाँ पर कंप्लीट आपको बता दिया गया है कि कौन सी डिग्री या डिप्लोमा ओ लेवल के समकक्ष है या नहीं है। एक एक चीज़ बहुत ही क्लियर बताई गई है। अब भी अगर आपको कोई कन्फ्यूज़न हो तो आप कमेंट सेक्शन के माध्यम से पूछ सकते हैं। सो थैंक यू, मिलते हैं नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thank you.